कि अब क्या बताया जारा आपको सर अब मुझे यह बताया जा रहा है कि मैंने यह देखिए आप यह मेरे पास रिपोर्ट है जो कि मैंने 18 अगस्त को शहादत गंठाने में बाई पोश्ट की थी उसके बाद कल जब मैं वहाँ गया तो मुझे बताया गया कि आप अमबर गंचोकी जाईए और इसमें चोकी वाले आपकी मदद करेंगे जब मैं अंबर गंचो की पहुचा तो वहां बताया गिया कि यह हम इसमें कुछ नहीं करेंगे और यह आपका हदरत गंचाने में जाया जाया अब मुझसे का जा रहा है हदरत गंचाने जाया इसमें पुलिस कोई कारवाई नहीं करी मैं बस दोड़ आओं बीमा पॉलिसी दफ्तर जाता हूं वो भी अपनी कहने लगते हैं वो भी कुछ सही बात नहीं बता रहेंगे पूरी बात और आज हमको यह बताया गया है कि आपने जिन से कराया है लोन का उफर तो उनका था लेकिन अगर आप इसको कैंसिल कराना चाहते तो आप एपिक लेश मतलब हमारी सुनवाई कहीं नहीं हो रही मैं यह देख रहा हूं मैं आज बराबर एक महिना मुझे हो गया लगतार में दौड़ा हूं लेकिन कोई लाब नहीं मिलना हुझे अब देखिया आगे जो कारवाई बताये गई उस पर भी करने की कोशिश कर रहा हूँ को भी करू महिंद्रा वालों से मेरी लगतार बात हो रही सारे नंबर उनके एक्टिव हैं और मेरी अभी परसो बात हुई थी तो मुझे बताया गिया कि 27 नहीं हुआ सर तो 28 अगस को आपकी फंडिंग हो जाएगी 28 अगस जब कल निकल गई तो कल मैने जब फोन करा तो पता यह लगा कि साथ 8 इतनी है 5 सिप्टमबर को होगी तब इस तरह से वो मुझे 3-4 महिने से लगातार देड़ बता रहे हैं बस और कोई कर और सारे नंबर उनके एक्टिव हैं और वो इस तरह से बात करते हैं इसा लगता है कि इनका बहुत बड़ा आफिस कोई क्योंकि उसमें एक आद प्रेस पूछा तो उन्होंने अड्रेस भी अपना पूरा हमको बताया 12 खंबा रोट सूरिया ग्रांट बिल्डिंग सेकंड फ्लोर में महेंद्रा फाइनेंस का ऑफिस है HDFC बेंक के पास कनाट प्लेस दिल्ली यह पूरा एड्रेस बताया मुझे और जिससे पूछता हूं सही बताते हैं वो बराबर बस डेट देते रहते हैं और दस मिनट बात करते हैं कभी फोन कार्ट देते हैं अगर दिन बर मिलाओ तो शाम को करीब पांच साड़े पांच बिजे उनका रिसीव होता है फोन और उसके बाद मुझे एक नई डेट देते हैं यह बताया जा रहा मुझे मतलраф भेजा जा रहा कि क्या मैं उनको यहां बुला ठाने में आप नहीं जाए हैं आप आपने एפलिकेशन दीजे आप से नहीं जैके बता दीजाए गी मुझे यह है